Hello everyone, welcome to StudyIQ, welcome to this series of gc Leong. आज जो चैप्टर हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो होगा आपका Arctic and the polar climate. जी हाँ, Arctic and the polar climate तो मतलब तो आप समझ ही गए होंगे कि हम नॉर्दर्न पोलर रीजन के बारे में या फिर नॉर्थ पोल के बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ जानने की कोशिश करेंगे कि आपके arctic रीजन में या फिर पोलर रीजन के अंदर किस टाइप का क्लाइमेट देखने को मिलता है, किस टाइप की चीजें या किस टाइप की लाइफ जो है वहां पे देखने को मिलेगी, किस टाइप की वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ या फिर फ्लोरा फ्योना या फिर वेजिटेशन उस रीजन में हमें देखने को मिल जाएगा। पहली चीज तो ये होगी कि arctic है तो आप समझ ही गए कि नॉर्दर्न पार्ट की ही मैं बात करना चाह रहा हूं। तो मतलब इस टाइप का जो क्लाइमेट है ये मेनली आपके नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ही कंसंट्रेटेड है, सदर्न हेमिस्फीयर में ऐसा क्लाइमेट नहीं मिलेगा। उसका कारण बहुत सिंपल है, क्योंकि सदर्न हेमिस्फीयर में आपका वाटर बॉडी काफी ज्यादा स्प्रेडेड है, आपका लैंड मास जो है वो कंपैरेटिव, कंपैरेटिवली कम है। दैट्स वाई वहां पे जो फ्रीज एरिया है वो अवेलेबल नहीं है। लेकिन इस केस में फ्रीजिंग काफी ज्यादा है और इवन मैं ये बोलूंगा कि इतनी ज्यादा स्नोफॉल होता है कि नियरली 10,000 फीट तक आपका स्नोफॉल देखने को मिल जाता है। तो that is a strange thing, मतलब काफी, अ, हार्श क्लाइमेट जो है मैं ये बोल सकता हूं यहाँ पे अवेलेबल है। दूसरी एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे जो नजर आती है वो ये होता है कि अगर मैं लोलैंड एरिया की बात करूं तो लोलैंड एरिया जो है यहाँ पे, क्योंकि हाइट कम होने की वजह से वहां पे कंपैरेटिवली टेम्परेचर जो है फ्यू मंथ्स के लिए वो थोड़ा सा बढ़ जाता है और वो एरिया आइस फ्री हो जाता है। दैट्स वाई अगर वेजिटेशन की भी मैं बात करूंगा तो सिर्फ लो लाइंग एरियाज में आपका वेजिटेशन मिलेगा, अदरवाइज यहाँ पे कोई खास वेजिटेशन आपको देखने को नहीं मिलता है। अब इंपॉर्टेंट चीज ये है कि, कि लोकेशन अगर आप देखोगे तो आपका जो नॉर्दर्न कनाडा वाला पार्ट है, ग्रीनलैंड वाला पार्ट है और जो आपके अलास्का वाला पार्ट है, ये सारा पार्ट आपके polar arctic type of region के अंदर देखने को मिल जाता है। अब पूरा पार्ट जो है क्योंकि काफी हाई लैटिट्यूड है तो ऑटोमेटिक सी बात है ये कंप्लीट पार्ट ही फ्रीज कंडीशन के अंदर रहेगा। दैट्स वाई हम इसको क्या बोलते हैं, वी यूज टू कॉल कि ये एक टाइप का क्या है, आइस कैप्स की फॉर्म में देखने को मिलेगा। मतलब इस क्लाइमेट के अंदर आपकी मेजरली जो है वो स्नोफॉल होगा, आइस जो है वो फ्रीज होंगी, up to a thickness of 10,000 feet तक की थिकनेस पे आइस मिलेंगी। सवाल आता है कि इसमें किस टाइप का क्लाइमेट होगा। क्लाइमेट में हम दो चीजों को देखते हैं। एक हम बात करेंगे कि यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो किस रेंज में देखने को मिलेगा और दूसरा हम फोकस करेंगे कि इस केस में प्रेसिपिटेशन जो है वो कितना होगा। तो अगर मैं बात करूं टेम्परेचर की तो आपको भी पता लग गया होगा टेम्परेचर काफी कम रहने वाला है। एंड डेफिनेटली अगर मैं बात करता हूं विंटर सीजन की, तो विंटर में तो टेम्परेचर काफी एक्सट्रीम होता है, हमेशा ही बिलो फ्रीजिंग पॉइंट आपका टेम्परेचर देखने को मिलेगा। तो right here we get to know कि इनका टेम्परेचर जो हो minus forty degree Celsius, even minus fifty तक भी आपका टेम्परेचर पहुंच जाता है। अगर मैं बात करता हूं समर सीजन की, तो समर टाइम पे, क्योंकि आपको पता है ये पोलर रीजन है, काफी सारे वीक तो ऐसे ही निकल जाते हैं जिसमें लगातार क्या रहेगा आपका, वो समर में सनलाइट रहेगी, तो टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ता है, लेकिन वो सनलाइट की वजह से बहुत ज्यादा टेम्परेचर इंक्रीज नहीं होता। टेम्परेचर फिर भी माइनस टेन से टेन डिग्री के बीच में रहेगा, मतलब एरिया फिर भी काफी फ्रीज कंडीशन के अंदर रहता है। Even we get to know कि यहाँ पे क्या होता है आपका, जो समर टाइम आता है, जब सनलाइट आती है और काफी लंबे टाइम तक सनलाइट रहती भी है, तो आपने एक टर्म सुना होगा अल्बेडो। अल्बेडो का मतलब होता है कोई भी सरफेस पे जब सनलाइट गिरती है तो वो कितनी लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। स्नो का अल्बेडो जो है वो काफी ज्यादा होता है, मतलब एक मैक्सिमम अमाउंट ऑफ लाइट को वो रिफ्लेक्ट बैक कर देता है, एब्जॉर्प्शन नहीं करता। अगर एब्जॉर्प्शन नहीं करेगा तो वी गेट टू नो कि समर टाइम पे जो सनलाइट आती है वो सनलाइट स्नोफॉल स्नो पे गिरती है, रिफ्लेक्ट बैक होती है, इसीलिए टेम्परेचर समर टाइम पे भी यहाँ इंक्रीज नहीं होता। दूसरी चीज आप तो जानते ही हैं, पोलर रीजन जो है तो ऑटोमेटिक सी बात है जो रेज हैं वो भी स्ट्रेट नहीं होती, वो टिल्टेड होती है, आपकी इंक्लाइंड होंगी। टिल्टेड या इंक्लाइंड अगर रेज होंगे तो डेफिनेटली उस केस में आपका रिफ्लेक्शन जो है और भी ज्यादा होने वाला है, एब्जॉर्प्शन जो है वो कम रहेगा, क्योंकि ज्यादा सरफेस एरिया पे आपकी रेज जो है वो स्प्रेड करती हैं। दैट्स वाई ये रीजन आपका समर टाइम पे भी काफी कूल देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे एक लोकल विंड होती है जिसको बोलते हैं ब्लिजार्ड। ये काफी हाई स्पीड विंड होती है और काफी ज्यादा स्ट्रॉम लेके आती है। ये बहुत डेंजरस होती है यहाँ के वेजिटेशन के लिए, इसी कारण से भी इवन यहाँ पे वेजिटेशन जो है वो देखने को नहीं मिलता। तो इन टोटल I can say कि इस एरिया में लॉन्ग और काफी सीवियर विंटर होंगी, स्मॉल बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन के अंदर, और आपकी वो समर जो होंगी वो भी वार्म नहीं रहने वाली। They are going to be basically very cool, not very very cool but it is very cool. और विंटर तो डेफिनेटली लॉन्ग है और काफी सीवियर विंटर देखने को मिल जाएंगी। When it comes to the precipitation, तो देखो प्रेसिपिटेशन की फॉर्म जब मैं बात करता हूं तो यहाँ पे मोस्टली जो प्रेसिपिटेशन होगा वो स्नोफॉल की फॉर्म में ही होता है। रेनफॉल होता नहीं है, टेम्परेचर काफी लो है, स्नोफॉल देखने को मिलेगा। अब आपको पता है कि ये तो क्लाइमेटिक कंडीशन बहुत कूल है। कूल का मतलब होता है high pressure conditions, high pressure का मतलब होता है एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस। तो right here at this place we get to know कि हमें क्या मिलता है, एंटी साइक्लोनिक जो कंडीशंस हैं वो काफी प्रिवेल करती हैं। क्या यहाँ पे कोई कन्वेक्शनल रेनफॉल हो पाएगा? आप लोग खुद सोचिए। कन्वेक्शन का मतलब होता है कि एयर जब हीट अप हो जाती है, when it becomes light it start rising up, it do the rainfall, but that is not going to happen over here, क्योंकि यहाँ पे कोई ऐसी हीटिंग का प्रोसेस है ही नहीं, और हीटिंग नहीं है तो एयर लाइट भी नहीं होगी और एयर आपकी राइज भी नहीं करेगी। So there is no convectional rainfall takes place at this point. Hardly मैं ये मानता हूं कि देखो अगर मैं रेनफॉल के बारे में बात करूं अगर स्पेसिफिकली, तो वैसे तो ये स्नोफॉल की फॉर्म में हो रहा है, लेकिन स्नो मेल्ट अगर हो जाए बाय चांस, अगर स्नो मेल्ट हो जाए तो उस केस में भी तो वाटर डेवलप होगा ना। तो स्नो अगर मेल्ट हो जाती है तो मुझे देखने को मिलता है कि 12 इंचेस ऑफ रेनफॉल मुझे हार्डली यहाँ पे मिलता है। अदरवाइज यही आपकी सिचुएशन देखने को मिलेगी, काफी ड्राई कंडीशंस कोल्ड क्लाइमेट में देखने को मिल जाती है। नेचुरल वेजिटेशन की बात करूंगा तो जैसा मैंने बताया कि लो लाइंग जो एरियाज हैं आपके, वहां पे थोड़ा सा एक वेजिटेशन मिल जाता है, अदरवाइज इस केस में वेजिटेशन नहीं मिलता है। जो वेजिटेशन आपके लो लाइंग एरियाज में होता है उसको टुंड्रा टाइप का वेजिटेशन हम बोल देते हैं। इंपॉर्टेंट चीज ये भी है क्योंकि यहाँ पे हीट की काफी डेफिशिएंसी होती है, इसलिए फोटोसिंथेसिस का होना वो भी मुश्किल हो जाता है। दैट्स वाई वेजिटेशन की जो ग्रोथ है उसके अंदर फोटोसिंथेसिस या फिर मैं बोलूं सनलाइट, वो एक लिमिटिंग एजेंट की तरह काम करती है। वेजिटेशन जो है अच्छे से ग्रो नहीं कर पाता। दैट्स वाई यहाँ पे डेफिशिएंसी आपके हीट की होगी। इवन यहाँ का जो ड्रेनेज सिस्टम है वो भी काफी पुअर है। पुअर क्यों ना हो, क्योंकि यहाँ पे भी फ्रीज कंडीशन है, तो एज सच जो फ्लो ऑफ वाटर है वो तो देखने को मिलता ही नहीं है, तो ये काफी पुअर कंडीशन है। बर्ड्स यहाँ पे विंटर टाइम पे माइग्रेट कर जाते हैं। इवन आपके कुछ एनिमल जैसे ऑक्स है, वॉल्फ है, ये सब देखने को, पोलर बियर्स हैं, वो देखने को मिल जाएंगे, अदरवाइज आपके एनिमल्स यहाँ पे देखने को नहीं मिलते। अब सवाल आता है कि सर अगर ऐसी हार्श कंडीशन है तो ह्यूमन बीइंग यहाँ पे क्या करते होंगे, किस टाइप की एक्टिविटी ह्यूमन बीइंग यहाँ पे परफॉर्म करते होंगे? That is a big question. तो राइट एट दिस प्लेस हमें पता लगता है कि ह्यूमन बींग्स जो हैं वो एक semi nomadic type of life यहाँ पे सर्वाइव करते हैं। मतलब हंटिंग एंड गैदरिंग वो उनका मेन प्रोसेस होता है, ये हंटिंग एंड गैदरिंग के ऊपर ज्यादा फोकस करते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज यह है, जैसे आपका एक ट्राइब है एस्किमोस, ये रहते हैं यहाँ पे, लेस देन 28,000 पीपल अभी तो बचे हैं यहाँ पे, और ये इग्लू से एक शॉर्ट छोटा सा घर बनाते हैं अपने स्नो का, उसी के अंदर ये अपना रहते हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज पता है क्या है, जैसे जैसे साइंटिफिक एडवांसमेंट हुआ है उसी के साथ साथ में अब ये इंपॉर्टेंट रीजन हो गया है। मतलब पहले जो हंटिंग एंड गैदरिंग के अलावा यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं था, वो साइंस के डेवलपमेंट के साथ साथ में now it becomes very very important. इसमें हम arctic काउंसिल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। शायद मैं बोलूंगा इस gc leong के चैप्टर से ज्यादा इंपॉर्टेंट arctic काउंसिल के बारे में डिस्कस करना है। दैट इज अ इनजस्टिस अगर हम arctic काउंसिल के बारे में बात ना करें इस चैप्टर को डिस्कस करते हुए। तो right at this place fisheries, oil, gases, ये जो एक्टिविटीज हैं, मतलब ये जो रिसोर्सेज हैं, ये हमें अबंडेंट अमाउंट में मिलते हैं। दैट्स वाई इस रीजन की इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस अब काफी ज्यादा हो चुकी है, बिकॉज ये आपके रिसोर्सेज काफी बेनिफिशियल हैं। तो मैं अगर बात करूं इंपॉर्टेंस की इस रीजन के, तो मुझे यहाँ पे पता लग जाता है एक सिंपल सी इंपॉर्टेंस की मिनरल्स जो हैं वो काफी ज्यादा हैं। इसलिए क्या होता है, यहाँ पे जो कंट्रीज हैं, जैसे मैंने बताया रशिया है, नॉर्वे है, कनाडा है, ग्रीनलैंड है, फिनलैंड है, ये कंट्रीज क्या पोजेस करती हैं, दे अज्यूम कि जो arctic रीजन है वो सिर्फ उन्हीं से बिलोंग करता है, और उसी के अंदर ये कंट्री आपका एक काउंसिल बनाती है जिसका नाम है Arctic Council. अब कंट्रीज के मन में तो ये है कि इन रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करें और अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट को इंश्योर करें, but still Arctic Council bounds them, Arctic Council stops them to exploit it from the uh, basically the exploitative nature or from basically, uh, against going against the environment that Arctic Council is doing. Now the important information is recently India got an observing status in Arctic Council. मतलब ये हुआ India is not a member of Arctic Council, but yes हमें ऑब्जर्विंग स्टेटस जो है Arctic काउंसिल में मिला। अब ऑब्जर्विंग स्टेटस मिला, इसका मतलब ये होगा कि India must keep watch on the resources of this region, कि अगर इंडिया को बेनिफिट मिलता है, अगर इंडिया किसी इन्वेस्टमेंट को इनवाइट किया जाता है to explore the resources of this particular region, then we must do so, क्योंकि इंडिया की एनर्जी सिक्योरिटी को इंश्योर करना हमारे लिए बहुत जरूरी है। हालाँकि इंडियन गवर्नमेंट बहुत सारे स्ट्रेटेजिक रिसोर्सेज या स्ट्रेटेजिक रिजर्व के ऊपर भी फोकस कर रही है, बट स्टिल आपको पता है कि एनर्जी जो है is the need of the life. तो अगर एनर्जी हम अपनी इंश्योर कर पाते हैं, एनर्जी सिक्योरिटी की तरफ अगर हम जा पाते हैं, तो that is going to be really beneficial for us. That's why हमें उसके ऊपर थोड़ा सा फोकस करना चाहिए, राइट। एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये आती है कि अगर मैं फ्यूचर की बात करता हूं तो फ्यूचर कंसिडरेशन के अंदर अगर हम देखें तो हमें पता लगता है कि धीरे धीरे देखो सारे जो रिसोर्सेज है वो खत्म होते जा रहे हैं। तो we must focus upon the renewable energy as well, जिसके अंदर की पर्टिकुलर Arctic रीजन जो है वो कहीं ना कहीं लैक करता है, बट स्टिल हमारा जो ऑब्जर्वर स्टेटस है उसका हमें कुछ तो फायदा उठाना चाहिए। अगर यहाँ पे एक्सप्लोइटेशन किया जाता है रिसोर्सेज का तो इंडिया को अपनी इन्वेस्टमेंट से कभी भी पीछे नहीं हटना चाहिए। इसके अलावा आप लोगों की अगर Arctic काउंसिल के बारे में कोई और राय है तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में मेरे साथ में उसको शेयर कर सकते हैं। तो ये काफी छोटा सा चैप्टर था आपका जो कि gc leong के अंदर देखने को मिला। <clears throat> एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूं, study iq का सक्सेस इन Prelims जो है आपका कोर्स वो आपके 19 December से स्टार्ट होने वाला है। मात्र 6000 रुपीस में आप ये कोर्स सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आप कपिल लाइव का कोड यूज करते हो तो। और देखो Prelims 2023 है, अगर हमें उसको क्लियर करना है तो I think this is not a big amount, क्योंकि हमारा जो एम है उसको हमें सक्सीड करना चाहिए, उसको हमें अचीव करना चाहिए। That must be our target. तो you can take admission into it. Apart from this if you want to take admission तो आपका कल से एडमिशन इसमें क्लोज हो जाएँगे Foundation Batch में, जो एटीन ट्रिपल नाइन में आप एडमिशन कपिल लाइव का कोड यूज करके ले सकते हो। इफ यू आर थिंकिंग कि NCERTs आपको स्टडी करना तो फोर्टीन ट्रिपल डबल नाइन के अंदर फिफ्थ December से जो Batch NCERT का स्टार्ट हुआ है आप वो ज्वाइन कर सकते हो। आज आपकी जो gc leong बुक है वो हमने सारे चैप्टर्स डिस्कस कर लिए हैं, तो डेफिनेटली ये प्लेलिस्ट आपके पास में अवेलेबल है। तो if you want to look upon again and again of the videos तो आप उसको रेफर भी कर सकते हो, शेयर भी कर सकते हो और खुद से दोबारा से देखना चाहते हो तो आप उसको देख सकते हो।
मुझसे बात करने के लिए या अपडेट्स के लिए कपिल भारद्वाज ऑफिशियल यहाँ पे जुड़ेंगे। और अगर मेरे से बात करनी है तो Kapil dot Bhardwaj twenty twenty two, this is my insta handle, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। Definitely we will be discussing all the things comprehensively. Okay guys, thank you very much. It was a great journey कि आपका gc leong जो है आज कंप्लीट हो चुका है। सो इट्स आई थिंक आप लोगों को भी काफी अच्छा लगा होगा और समझ भी आया होगा, और मैं उम्मीद करता हूं अब ये रिटेन भी काफी लंबे टाइम तक आपको रहेगा।